हरिओम राम राम। आज हम बताएँगे कायापुनिया लेसिनियोसा के बारे में। इसको ब्रायोनी के नाम से अंग्रेजी नाम है और इसको लिंगनी बहुपत्रा, लिंग संभूता, देवी चंडा, शिववल्ली, शिवलिंगी, चित्रफला, शिवलिंगी के नाम से जानते हैं। कावाडोरी इसका मराठी नाम है और अंग्रेजी में इसको इंडियन बायो ब्रायोनी के नाम से जानते हैं। यह खरपतवार के रूप में समस्त भारतवर्ष में मिलती है और कई जगह पर इसकी खेती की है, क्योंकि जो हाथ में देख रही शिवलिंगी का बीज है और इसको बुलबुल नाम के पक्षी बहुत खाता है। यह बरसात की ऋतु में कहीं जहाँ कहीं बागड़ों के रूप में यह उत्पन्न हो जाती है और यह करेले के पत्ते के समान दिखाई देती है, लेकिन इसके पत्तों को चाबने चबाने से करेले जैसा कड़वा लगता है। यह लगभग पाँच छः सेंटीमीटर तक लंबी होती है, गहरी, और इसमें दरा धारी युक्त इसकी बेल होती है और दरदरा होता है और इसके पुष्प छोटे हरे वर्ण के होते हैं, फल गोलाकार, चिकना और उसमें सफ़ेद सफ़ेद लिए हुए होता है और पकने पर लाल और सफ़ेदी ज्यों का त्यों लगा होता है। इसके बीज भूरा रंग का होता है और शिवलिंग के आकार की दोनों तरफ़ आगे पीछे दोनों तरफ़ बना होता है और इसका इसमें फूल आना अगस्त के से सितंबर तक के इसमें फूल आते हैं, से आ जाते हैं और यह अनेक प्रकार के हमारे आयुर्वेद के ग्रंथों में इसकी वर्णन है। इसमें ब्रायोनिन नामक तत्व, पी कैम्पुरिक और फेरुलिक तत्व पाए जाते हैं। ऐसे तो बहुत सारे इसमें है। यह शिवलिंगी कड़वा होता है, थोड़ा उष्ण होता है और अत्यंत दुर्गंध होता है और रसायन और वशीकरण सिद्धियों के लिए भी इसका प्रयोग होते हैं। पारद बांधने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। यह मृदु विरेचक होता है, बल को बढ़ाने वाली, और जो हमारी माता बहनों को संतान कम नहीं हो रहा हो, पुत्र प्राप्ति नहीं हो रहा हो, उसके लिए भी यह शिवलिंग का प्रयोग हमारे शास्त्रों में सबसे ज़्यादा इसका प्रयोग संतान प्राप्ति के लिए किया जाता है। तो चलते हैं हम इसको हमारे माता बहन संतान प्राप्ति के लिए कैसे इसका प्रयोग करना चाहिए, इसको यहाँ इसका प्रयोग कर लीजिएगा। शिवलिंगी का फल का रस को लाल चंदन को मिला करके घिस करके लगाने से कैसे भी आपका कुष्ठ रोग हो, उस कुष्ठ रोग को यह मिटा देता है। और जो हमारी माता बहनों को गर्भ की समस्या हो गई हो, संतान प्राप्ति के लिए आप क्या कीजिएगा कि मासिक धर्म के चौथे दिन के बाद तक एक महीने तक के जो बछिया वाली गाय के दूध के साथ स्त्री संतति प्राप्ति की कामना से बछड़ी वाली गाय के दूध के साथ सुबह शाम एक ग्राम की मात्रा में खाली पेट खाने से कैसा भी उसको संतान प्राप्ति न हो, उसको पूर्ण रूप से संतान प्राप्ति होती है। यह एक अनुभूत परीक्षित प्रयोग है। और शिवलिंगी के बीज आधा ग्राम, पुत्र जीवक के बीज एक ग्राम, दोनों को मिला करके पीस करके मिश्री मिला करके उसमें आप मोर का जो चमकीला भाग होता है ऊपर का, उसको मिला करके पेस्ट बना कर एकदम इसको सेवन करने से बंधत्व में लाभ होता है, वो गर्भधारण बन जाती है। और यह कई बार का आजमाया हुआ शर्तिया प्रयोग है। तो इसका प्रयोग करके हमारी माता बहनें इससे लाभ ले सकती हैं। और साथ में शिवलिंगी का बीज का पंचा, बीज तथा पंचांग को उबाल कर पीने से गर्भाशय में जो सूजन हो गया हो, पेट में सूजन हो गया हो, उस सूजन को यह पूर्ण रूप से आराम पहुंचाती है और लाभ देता है। और इसी के साथ में इसके बीज चूर्ण को गर्भधारण हेतु गौ माता के दूध के साथ खाने से गर्भधारण करने की इसमें प्रबल मात्रा में क्षमता बढ़ जाती है। और प्रसव होने के बाद में हमारी माता बहनों को जो बुखार हो जाता है कभी कभार हवा लगने के कारण से ये दो ग्राम की मात्रा में इसका पंचांग चूर्ण का सेवन करने से हमारी माता बहनों को जो सूतिका ज्वर रोग हो गया हो, उसमें यह तीव्र गति से लाभ होता है। जिस किसी का अगर पीला वृद्धि हो गया हो और तो इस समस्या से निपटारा करने के लिए शिवलिंगी का जड़ को पानी में घिस करके पिलाने से उसकी पीला वृद्धि जो हो गया हो, उसमें यह अत्यंत लाभकारी है। और जिसका पाचन क्रिया सही नहीं होता, पित्त प्रकोप के कारण पाचन क्रिया नहीं हो रहा हो तो इसका प्रयोग करने से भी यह लाभ देता है। तो यह शिवलिंगी का प्रयोग करके आप लाभ ले सकते हो। मैं अपनी वीडियो को यही समाप्त करूँ। तब तक आप सभी को हरि ओम राम राम।